नमस्कार। आपके शरीर में कहीं भी फोड़ा फुंसी वर्ण जब होता है तो उससे आप बहुत परेशान हो जाते हैं। कहीं मेडिसिन खाते हैं तो कहीं डॉक्टर के पास जाते हैं। जब शुरू शुरू में जब फोड़ा फुंसी वर्ण फेस में हो, हाथ में हो, कहीं भी होता है तो शुरू शुरू में आपको क्या करना है, ऐसे जीभ निकालना है, ऐसे बीच वाला उंगली ऐसे लगाना है, दो सेकंड तीन सेकंड लगा के रखना है। कहीं भी फोड़ा फुंसी हुआ है उसके ऊपर दबाना है, ऐसे दबा के थोड़ा दो सेकंड रखना है, फिर दोबारा ऐसे लेना है, फिर दबा के रखना है, ऐसे सात बार करना है। वो भी तीन दिन के अंदर, तीन दिन रेगुलर करना है। तीन दिन रेगुलर यानी सुबह शाम करना है, दो टाइम करो या तीन टाइम करो, ऐसे रेगुलर जैसे मैं दिखाया हूँ, थूक अपना लगाना है, थूक ऐसे जीभ निकाल दीजिए, ऐसे थूक लीजिए। जब शुरू शुरू में फोड़ा फुंसी जहाँ भी वर्ण निकलता है वहाँ पर दबाना है, सात बार दबाना है, वो भी तीन दिन करना है, तीन दिन या चार दिन करना है। जब आप इसको तीन दिन चार दिन जब करते हो तो वो फोड़ा फुंसी वर्ण जो निकलता है वो अपना आप दब जाता है, वो गायब हो जाता है, फिर दोबारा होता नहीं है। ये मैं गारंटी के साथ मैं बता रहा हूँ, आपके शरीर के अंदर कहीं भी फोड़ा फुंसी निकलता है, एक चुटकी से आप उसको ठीक कर सकते हो, कहीं जाने की, कहीं मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं। जब भी आपके शरीर में कहीं भी किसी साइड से फोड़ा फुंसी वर्ण आदि निकलता है तो मैं बोलना चाहूँगा वो थूक से हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। थूक का इतना कैपेसिटी है, कोई भी आप गांठ हो बन रहा हो, शुरू शुरू में गांठ बन रहा हो, आप थूक लगातार सात दिन तक लगाओगे, सात बार तक, तब आपका वो गांठ भी दब जाएगा, गांठ भी नहीं होगा। कहीं भी गांठ बनता है, जैसे गांठ मर के बड़ा सा होने लगता है, तब आप थूक लगातार आप लगाओगे वो भी दब जाएगा, वो भी ठीक हो जाएगा। शुरू शुरू में जब लगाते हो, कोई भी जब बड़ा हो जाता है तब वो काम नहीं करता है। जब आपके शरीर में कहीं भी किसी साइड में थोड़ा सा फोड़ा फुंसी गांठ वगैरह थोड़ा शुरू शुरू में हो रहा है, तब आपको क्या करना है, थूक लगाना है, सात बार लगाना है, ये वाला बीच वाला उंगली से थूक लगाना है और तीन चार दिन यानी गांठ का सात दिन दस दिन तक लगाना है, वो ठीक हो जाएगा। फोड़ा फुंसी के लिए तीन दिन चार दिन में ठीक हो जाएगा। इसी तरह आप जब लगाओगे थूक तो हमेशा के लिए फोड़ा फुंसी से आप छुटकारा पा सकते हैं। Thank you, may you be happy always.